हेलो एवरिवन अब की बड़ी खबर यह है कि जीते जी नरक भोगने वाले और हजार गालियों से ब्रेकफास्ट, हजार गालियों से डिनर करने वाले साथ ही अपना चैनल डुबा देने वाले चचार रभीशुदीन मरने के बाद भी फिलाल नरक में ही रहेंगे ऐसा मेरा नहीं दुनिया के सबसे बड़े इस्लामिक स्कॉलर जाकर नाइक का मानना है वैसे जाकर नाइक ने ये बात कोई अपने मन से नहीं कहीं बलकि आसमानी किताब का फर्मान सुनाया तो क्या है पूरा मामला जानने वाले हैं आज इस वीडियो में दल्ली के फुरकान ने सबाल पूछा इसके सबाल से एक बात तो साफ है कि मैं अकेला नहीं हूँ जिसको लगता है कि ये रवीश कुमार मुसलिमों की साइड लेता है मतलब इसके खुद के फैन इसको बाइस बोल रहे है आगे बंदे ने पूछा कि मैंने और भी अच्छे नॉन मुसलिम्स जनलिस्ट देखे हैं जैसे कि बर्कादत राजीब सादेशाई धुरूबलाटी तो इन अच्छे नॉन मुसलिम का मरने के बाद क्या होगा ने कि मैंने मत आखे हैं कि आखे हैं है कि हम मने अच्छा के उढ़ है, मैं पृंस, इसमक्या का प्श्क कि एन च्छा टो तो धाखे हैं देखो यार, इसमें आदे से ज्यादा वर्स तो मुझे समझनी आए, जैसे की पर इतना क्लियर है कि इनके जननत सब के लिए एक जैसी नहीं होती, जननत के लेबल्स होते हैं, ठीक उसी तरह नरक के यानि के जहनुम के या फिर हैल के भी लेबल्स होते हैं दूस्तो आश्मानी किताब के इसाब से वो सभी लोग जो एजननना तो नरक में ही है हाँ इतना हो सकता है कि मेरे और आपके जैसे लोग गरम तेल की कड़ाई में उबाले जाएं और रभीश कुमार धुरुगराटी जैसे अच्छे अच्छे नौन मुसलिम्स गरम पानी की कड़ाई में उबाले जाएं इससे भी जादा फणी बात अब बोले गई है बंदे का कहना है कि दुनिया में ऐसे बहुत सारे नौन मुसलिम्स हैं जो आज की डेट में इसलाम कबूल कर रहे हैं और एक बार आपने इसलाम कबूल कर लिया तो आप जन्नत चले जाएंगे मतलब ये करमावादा कॉंसेप्ट से हमारी है यार इनके ऐसा कुछ भी सीन नहीं है तुम मडर करो रेप करो बॉम फोर्ड दो मिलेगी तुम्हें जन्नत ही पर कितनी भी अच्छाई करो कितनी भी भलाई करो कितनी भी नेकी करो अगर एज नौन मुस्लिम मरते हो तो बिटा जानना तो नरक में ही पड़ेगा फिर भले ही वो सबसे कम टोचर वाला नरक हो मैंने कहा हीपोक्रसी की भी सीमा होती है दोस्तो वीडियो थोड़ा छोड़ा था पर आज के लिए बस इतना ही उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा झाल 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 झाल